स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे channel पर। मैं हूं राजेंद्र साहू, आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज हम यूपी टेट सुपर टेट की क्लास में पढ़ने वाले हैं प्रीवियस ईयर के महत्वपूर्ण तीस प्रश्न, जो कि अपने आप में बहुत ही अहम हैं। और हम लोग प्रश्न हल करने से पहले प्रश्न के बारे में समझेंगे और उनके सभी ऑप्शनों पर चर्चा करेंगे। हम लोगों का सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा प्रैक्टिस पर, क्योंकि एग्ज़ाम जो कि फैक्ट बेस होता है और फैक्ट बेस एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस ज़रूरी होती है। तो हम लोग लगभग 200 प्रश्न एनवायरनमेंट के प्रैक्टिस करेंगे और उन प्रश्नों पर हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सभी बहुविकल्पी प्रश्न जो कि हमारे पर्यावरण से हैं और पर्यावरण की ये पहली सीरीज है। इस सीरीज का पहला प्रश्न है हमारा, सन अठारह सौ तिरपन में भारत की पहली रेलगाड़ी कहाँ से चलाई गई थी? जैसा कि आप जानते हैं कि जो रेलगाड़ी का इतिहास था हमारे भारत में सन अठारह सौ तिरपन से शुरू होता है और अठारह सौ तिरपन के बाद भारत में रेलगाड़ी चलना प्रारंभ हो जाती है। अब ये रेलगाड़ी चली कहाँ से थी, इसको हम लोग जान लेते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर ए मुंबई से थाने के बीच, या ऑप्शन नंबर बी मुंबई से कोलकाता के बीच, ऑप्शन नंबर तीन मुंबई से चेन्नई के बीच, या ऑप्शन नंबर चार कोलकाता से पंजाब के बीच। तो हमारा राइट आंसर होगा वन, मुंबई से थाने के बीच, जो कि मुंबई और थाने एक ही प्रदेश, एक ही शहर मुंबई में पड़ता है और इसमें चौंतीस किलोमीटर की दूरी ट्रेन द्वारा तय की गई। ये भारत की पहली रेलगाड़ी थी जो मुंबई से थाने के बीच चलाई गई। और ये ट्रेन जो डेट नहीं है इसमें सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन है। प्रत्येक वर्ष सोलह अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है। ये भी आप याद रखेंगे कि प्रत्येक वर्ष सोलह अप्रैल को रेल दिवस मनाया जाता है। आगे देखेंगे हमारा अगला प्रश्न, एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ आयोजित होता है? जैसा कि आप जानते हैं कि जो भारत है एशिया महाद्वीप का देश है और एशिया महाद्वीप में भारत जनसंख्या के मामले में दूसरे दृष्टि नंबर पर और क्षेत्रफल के नंबर सातवें नंबर पर आता है। और यहाँ पर भारत में काफ़ी बड़े मात्रा में पशु पाए जाते हैं और इन पशुओं का ही मेला एक भारत में सबसे बड़ा मेला लगता है। तो हमारा राइट आंसर क्या होगा हम लोग देखेंगे। ये सोनपुर बिहार, दूसरा दादरी उत्तर प्रदेश, बलिया, पुष्कर राजस्थान और देहरादून उत्तराखंड। जी हाँ, हमारा राइट आंसर होगा सोनपुर बिहार में। सोनपुर बिहार में एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला लगता है। यहाँ पर सभी प्रकार के सभी नस्ल के पशु आपको मिल जाएंगे और आप उनको खरीद और बेच सकते हैं। सबसे बड़ा वहाँ का मेला होता है। चलिए हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और एग्जाम में काफ़ी परेशान भी किया था। राष्ट्रीय एकता परिषद की स्थापना कब हुई? राष्ट्रीय एकता परिषद, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे वर्ड से राष्ट्रीय एकता परिषद, मतलब राष्ट्रीय एकता परिषद है, इसका कार्य है कि लोगों को एकजुट करने के लिए, समान बंधुत्व की भावना के विकास के लिए ये परिषद कार्य करती है और लोगों के बीच सामंजस्य बना रहे। इसकी स्थापना से पहले हम लोग थोड़ा इसकी पृष्ठभूमि को देखेंगे कि प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उन्नीस सौ इकसठ में राष्ट्रीय एकता से संबंधित विभिन्न मुद्दों के समाधान के लिए एक सम्मेलन का आयोजित हो गया। इस सम्मेलन के आयोजित में इस निर्णय लिया गया कि राष्ट्रीय एकता परिषद की स्थापना की जाएगी और इसका जो आंसर था काफ़ी जगह देखा गया है, इसका आंसर राइट आंसर उन्नीस सौ बासठ है, लेकिन ऑप्शन में नाइनटीन सिक्सटी एट होने के कारण इसकी स्थापना की जो इसका आयोजन होता है इसी को लेकर के यदि हम देखेंगे तो हमारा राइट आंसर बी हो जाएगा। तो उन्नीस सौ इकसठ में राष्ट्रीय एकता परिषद की स्थापना होती है। नेक्स्ट प्रश्न, समता के अधिकार का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? राइट टू इक्वलिटी मतलब समता या समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में इसका उल्लेख किया गया है? ऑप्शन नंबर ए चौदह से अठारह, आर्टिकल उन्नीस सौ बाईस, आर्टिकल तेईस से चौबीस या आर्टिकल पच्चीस से छब्बीस। तो हमारा राइट आंसर होगा आर्टिकल चौदह से अठारह। चौदह से अठारह के बीच समानता या समता के अधिकार का वर्णन किया गया है और इसमें बताया गया है कि सभी के लिए समान न्याय होगा, सभी के लिए समानता का अधिकार दिया जाएगा। तो हमारा ए राइट आंसर होगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच, किस देश में लचीला संविधान लागू है? जी हाँ, जो वर्ड है लचीला, लचीला वर्ड है भारत के संविधान में भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जो भारत का संविधान है लचीला और कठोर के बीच की कड़ी है। तो इसमें जो ऑप्शन में भारत दिया गया है, क्वेश्चन एग्जाम में आया था, काफ़ी परेशान किया और लोगों को लगा कि लचीला ही संविधान है भारत का, तो कई लोगों के द्वारा इसको टिक किया गया। लेकिन इसके आंसर में जहाँ तक था एक फिक्स नहीं था कि भारत ही होगा, भारत लचीला और कठोर का मिक्सअप है। तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या होता है हम लोग देखेंगे। Option number A Bharat, Britain, America या कनाडा। जी हाँ, इसका आंसर होगा ब्रिटेन। यहाँ पे लचीला संविधान लागू है। जैसा कि आप जानते हैं कि अमेरिका संविधान काफ़ी कठोर है, इसमें संविधान में संशोधन करना बहुत ही जल्दी मुश्किल है, मतलब जल्दी नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल होता है। भारत का संविधान जैसा कि लचीला और कठोर का मिक्सअप है, इसलिए हमारा राइट आंसर हो जाता है ब्रिटेन। हम आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस देश में रेनडियर पाया जाता है? रेनडियर, जैसा कि आप लोग डियर देखते होंगे, डियर माने हिरण होता है, वैसे एक रेनडियर होता है। और आपने ठंडे प्रदेशों में अक्सर रेनडियर को देखा होगा, कभी पिक्चर्स में विभिन्न मूवियों में दिखाया गया है। और हम लोग ऐसे ही यदि समझेंगे कि रेनडियर मतलब डियर है जो, वो रेनडियर उसी का एक रूप है और ये टुंड्रा प्रदेश में। ऑप्शन नंबर डी टुंड्रा प्रदेश, टुंड्रा लिखा है, टुंड्रा प्रदेश में ये पाया जाता है। और रेंडियर जो होता है जो ठंडे प्रदेशों में, टुंड्रा का मतलब होता है ठंडा प्रदेश, तो रेंडियर ठंडे प्रदेश टुंड्रा प्रदेश में पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण घास के मैदान नहीं है? एग्जाम में सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण होता है वो नहीं वाला प्रश्न होता है। यदि जहाँ नहीं लग गया इसका मतलब ये होता है कि बाकी के तीन जो ऑप्शन दिए गए हैं वो हैं, लेकिन उनमें से एक ऐसा आंसर है जो नहीं है, मतलब शीतोष्ण घास के मैदान नहीं है। इसी को हम लोग देखते हैं और इसमें हम लोग देखेंगे तो इसका राइट आंसर क्या होगा, कंपास या पंपास, प्रेरी या डाउन्स। हमारा जो राइट आंसर होगा वो ये होगा कंपास, जो कि उष्ण घास का मैदान है, शीतोष्ण घास का मैदान नहीं। और बाकी के पंपास, प्रेरी और डाउन्स। पंपास अर्जेंटीना का है, प्रेरी जैसा कि प्रेरी आप देखेंगे कि यूरोप में है और डाउन्स ऑस्ट्रेलिया में। शीतोष्ण घास के मैदान है, इनके नाम हैं। और जो कंपास है ये उष्ण घास का मैदान है। थोड़ा सा हम लोग शीतोष्ण घास के मैदान और उष्ण घास के मैदान के बारे में समझेंगे। प्रेरी शीतोष्ण घास के मैदान है, पंपास जैसा कि मैंने आपको बताया अर्जेंटीना, बेल्ट दक्षिण अफ्रीका, डाउन्स जैसा कि अभी ऑप्शन में था ऑस्ट्रेलिया, स्टेपी यूरोप और रोएशिया क्रोएशिया है, पुस्ताज हंगरी और कैंटरबरी न्यूजीलैंड, ये शीतोष्ण घास के मैदान हैं। और हम लोग जो ऑप्शन में देखा गया था उसमें तीन शीतोष्ण घास के मैदान थे, प्रेरी, पंपास और डाउन्स। तो इसमें जो उष्ण घास का मैदान था वो हमारा कंपास था। और हम लोग थोड़ा सा उष्ण घास के मैदान भी समझेंगे। जो उष्ण घास के मैदान होते हैं सवाना टाइप के होते हैं, कैंपास टाइप के उष्ण घास के मैदान होते हैं, सेलवास टाइप के होते हैं, लानोज और फॉकलैंड, ये सब अपने अपने देशों के अपने अपने नाम है। उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों के अपने अपने देश के अपने अपने नाम हैं। तो हम लोग आगे देखेंगे अगला प्रश्न, जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? मतलब जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? वैसे भी यदि थोड़ा सा विचार करेंगे तो आप अपने आप आंसर पा जाएंगे कि जैसे भारत है विश्व में दूसरी जनसंख्या है और और चीन है जिसकी विश्व में पहले नंबर पर जनसंख्या है, विश्व की सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। जब भारत और चीन एशिया महाद्वीप में है, इनकी दोनों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, तो जाहिर सी बात है कि एशिया महाद्वीप में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किसकी होगी? एशिया की होगी। जो जो विभिन्न महाद्वीप हैं, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और उत्तरी अमेरिका में जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है और वो आकार के आधार पर सबसे बड़ा महाद्वीप, इसके साथ साथ आकार में भी बड़ा है।
यहाँ पे ये भी समझेंगे जनसंख्या में बड़ा है ही, लेकिन उसके साथ साथ आकार में भी बड़ा है। हमारा आंसर आकार के आधार पर सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया होगा। आगे हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ, भारत में थारू जनजाति कहाँ निवास करती है? जैसा कि आप लोग जानते हैं कि क्वेश्चन जो था थोड़ा सा डिस्प्यूट समझिए या फिर थोड़ा सा हम आप में थोड़ा समझ की बात होगी, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन है वो अपने आप में साफ दिखा रहा है। यदि हम यूपी का एग्ज़ाम देते हैं तो यूपी बेस ही होगा और इसको यूपी को ही प्रेफर किया जाएगा पहले आंसर में। तो इसमें उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र या उत्तराखंड, झारखंड और थार का मरुस्थल, इसमें थारू जनजाति को लेकर जिक्र किया गया है। और इसमें ऑप्शन हमारा जो सबसे सूटेबल आंसर होगा उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र। इसमें दूसरा ऑप्शन भी हो सकता था, लेकिन हम लोग यूपी स्पेशल यूपी टेट का एग्जाम दे रहे हैं तो हमारा जो फोकस रहेगा प्रदेश विशेष पर रहेगा। उत्तराखंड में भी थारू जनजाति पाई जाती है। आगे देखेंगे हम, भिलाई इस्पात संयंत्र स्थित है। भिलाई इस्पात संयंत्र, जैसा कि आप लोगों ने इस्पात संयंत्र में देखा होगा, भारत में बहुत बहुत सारे इस्पात संयंत्र हैं, तो उनमें से एक है भिलाई इस्पात संयंत्र, जो ऑप्शन नंबर ए झारखंड या छत्तीसगढ़, कोलकाता और मध्य प्रदेश। तो भिलाई इस्पात संयंत्र छत्तीसगढ़ में है, जो कि पूर्व में मध्य प्रदेश में था, अब छत्तीसगढ़ में है। तो ये भिलाई इस्पात संयंत्र छत्तीसगढ़ राज्य में है। थोड़ा सा हम लोग इस्पात संयंत्रों के बारे में और डिस्कस करेंगे आगे। भिलाई इस्पात संयंत्र, इसकी स्थापना 1955 में होती है, जो कि सोवियत संघ की मदद से। जो भिलाई है वो दुर्ग जिले में पड़ती है, आज जो वर्तमान में है वो छत्तीसगढ़ में है, पूर्व में मध्य प्रदेश में था Bhilai. Hindustan steel limited Rourkela, Rourkela पश्चिमी जर्मनी की सहायता से 1955 में इसकी स्थापना होती है और इसकी जो स्थापना होती है वो उड़ीसा राउरकेला में है। Hindustan steel limited Durgapur, Durgapur की स्थापना भी 1956 में ब्रिटिश शासन, ब्रिटिश सरकार के द्वारा हुई, इसमें सहयोग किया गया और जो दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में पड़ता है। बोकारो स्टील प्लांट, ये दोनों के दोनों जो हम लोग यहाँ देख रहे हैं तीनों, ये द्वितीय पंचवर्षीय योजना में इनकी स्थापना होती है और ये बोकारो स्टील प्लांट है, इसकी स्थापना तृतीय पंचवर्षीय योजना में होती है। इसकी स्थापना सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में सोवियत संघ की मदद से बोकारो में की गई। बोकारो जो कि अब झारखंड में है, पहले बिहार में था। और आगे हम लोग देखेंगे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, 24 जनवरी 1973 को Bhilai, Rourkela, Burnpur, Salem, Bokaro, Durgapur, Visvesvaraya iron and steel company limited को एक कर सेल की स्थापना कर दी। पहले ये सब कंपनियां थीं, भिलाई, दुर्गा, राउरकेला, दुर्गापुर और बोकारो, लेकिन इनको 24 जनवरी 1973 को एक साथ मिला करके steel authority of India limited की स्थापना कर दी गई। अब ये सेल के अंतर्गत आते हैं और सेल इनकी अंडरटेकिंग करता है।
हमारा ग्यारहवां प्रश्न है, भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था कहाँ पर है? जी हाँ, जानते हैं आप कि भारत में जो विभिन्न स्तर पर जातिगत स्तर पर आरक्षण दिया गया है, इसके साथ साथ कुछ राजनीतिक स्तर पर भी आरक्षण है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि महिलाओं को आरक्षण की बात किस निकाय में की गई है, विधानसभा में या मंत्रिमंडल में, पंचायती राज संस्थाओं में या इनमें से किसी में नहीं। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो पंचायती राज संस्थाएं होगी, इनमें महिला आरक्षण की बात की जाती है और तैंतीस परसेंट महिलाओं के लिए आरक्षण इसमें निर्धारित किया गया है। तो हमारा राइट आंसर होगा सी। ऑप्शन नंबर इसमें देखेंगे, सॉरी क्वेश्चन नंबर बारह, किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो इसमें ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ज़्यादातर एग्जाम में राज्यपाल, राष्ट्रपति से लेकर के आयु संबंधी प्रश्न पूछे जाते रहे, तो इसमें हम लोग देखेंगे। ऑप्शन नंबर ए पच्चीस वर्ष, ऑप्शन नंबर तीस, ऑप्शन नंबर बी तीस वर्ष, ऑप्शन नंबर सी पैंतीस वर्ष, ऑप्शन नंबर चार चालीस वर्ष। जो हमारा राइट आंसर होगा वो पैंतीस वर्ष होगा और राज्यपाल की नियुक्ति की आयु होनी चाहिए पैंतीस वर्ष, कम से कम मतलब पैंतीस वर्ष की आयु होनी चाहिए जो राज्यपाल की नियुक्ति के लिए अर्हता रखता है। इसमें हम लोग देखेंगे ऑप्शन नंबर पच्चीस वर्ष। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आयु पच्चीस वर्ष चाहिए, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आयु तीस वर्ष चाहिए, राज्यपाल बनने के लिए उम्र पैंतीस वर्ष चाहिए। ये हमारे तीनों की तीनों उम्र हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। और इक्कीस वर्ष ग्राम प्रधान की आयु होती है और अठारह वर्ष की आयु जब आपकी हो जाएगी तो अठारह वर्ष की आयु के बाद आप वोटर बन सकते हैं, मतलब मत देने का अधिकार अठारह वर्ष की आयु निश्चित की गई है। ऑप्शन नंबर, सॉरी ऑप्शन बोल देता हूँ। प्रश्न नंबर तेरह, सूची एक को सूची दो से मिलाओ, मतलब इसमें हम लोग सूची एक को सूची दो से मिलाएंगे। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि भारतीय संघ, राज्य, नगर निगम और ग्राम पंचायत। जैसा कि आप जानते हैं कि जो भारतीय संघ होता है उसमें प्रधानमंत्री प्रमुख होता है कार्यकारी, राज्य में जो प्रमुख होता है वो राज्यपाल होता है, नगर निगम में जैसा कि प्रमुख मेयर होता है और ग्राम पंचायत में प्रमुख सरपंच होता है। तो हमारा राइट आंसर होगा भारतीय संघ का प्रधानमंत्री, राज्य का राज्यपाल, नगर निगम का मेयर और ग्राम पंचायत का सरपंच। तो इसमें हम लोग आमने सामने की सूची को मिला लेते हैं और आगे जो राइट आंसर दिया होता है उसको हम लोग चूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का प्रयोग कब और कहाँ किया गया? जो कि प्रथम प्रयोग था, काफ़ी थोड़ा विवादित है डेट को लेकर के, लेकिन हम लोग देखेंगे इसमें। ऑप्शन नंबर एक केरल उन्नीस सौ उनसठ, जम्मू कश्मीर उन्नीस सौ छप्पन, बिहार उन्नीस सौ सत्तावन या मध्य प्रदेश उन्नीस सौ अट्ठावन। इसमें हमारा राइट आंसर था केरल उन्नीस सौ उनसठ।
जो कि केरल में पहली बार भारत में राष्ट्रपति शासन लगता है और ये राष्ट्रपति शासन आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत लगता है। इसमें हम लोग थोड़ा जो ए, क्या कहते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन है जो राष्ट्रपति शासन है, आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, तीन जो आर्टिकल हैं ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है और ये इमरजेंसी या आपातकाल को दिखाते हैं, शासन व्यवस्था के अस्थिर होने की दशा को दर्शाते हैं। जैसे तीन सौ बावन में भारत में राष्ट्रीय आपात होगा, तीन सौ छप्पन में राज्य में राष्ट्रपति शासन की व्यवस्था होगी और आर्टिकल तीन सौ साठ में प्रावधान किया गया है कि जब वित्त व्यवस्था गड़बड़ हो जाएगी तो देश में वित्तीय आपात लागू किया जाएगा। ये तीनों आर्टिकल बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम की दृष्टि से अपने आप में तीनों के तीनों बहुत महत्वपूर्ण है। आगे हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह, नगर निगम द्वारा कौन सा कर लगाया जा सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश में विभिन्न प्रकार की जो पंचायती राज व्यवस्थाएं हैं उसमें ग्राम स्तर पर और नगर स्तर पर बनाई गई हैं। उसमें नगर निगम है और उस नगर निगम को अधिकार दिया गया है कि वो गृह कर, चुंगी कर और मनोरंजन कर, मतलब जब तीनों कर लगाएगा, इसका जो हमारा राइट आंसर होगा इसका मतलब डी। जब तीनों कर, गृह कर, चुंगी कर और मनोरंजन कर नगर निगम द्वारा लगाए जाएंगे तो इसका मतलब ये होगा कि जो हमारा राइट आंसर है मतलब उपरोक्त सभी तीनों प्रकार के कर नगर निगम द्वारा लगाए जाएंगे। हम लोग देखेंगे प्रश्न नंबर सोलह, संसार का सर्वाधिक समस्याकारी जलीय खरपतवार कौन सा है? जैसा कि आप जानते हैं कि खरपतवार होते हैं, लेकिन जो खरपतवार है वो कौन सा है? समस्याकारी जलीय खरपतवार, मतलब जल में ऐसे खरपतवार कुछ होते हैं जो जल के अंदर भी समस्या पैदा करते हैं। उसमें से हमारा कौन सा राइट आंसर है हम लोग देखेंगे, कांग्रेस घास, जलकुंभी, दूब घास या गाजर घास। तो हमारा राइट आंसर होगा बी, जलकुंभी। जलकुंभी ऐसा होता है जो पूरे इन्वायरमेंट को बिगाड़ देती है और जलकुंभी जब पानी में रहेंगे तो पानी का पूरा वातावरण खराब कर देती है, इसलिए इसको समस्याकारी जलीय खरपतवार कहा गया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, विषाणु के अजैविक होने का क्या कारण है? जैसा कि आप जानते हैं विषाणु जो होता है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी होता है। तो इसका हमारा राइट आंसर हमको देखना है। इसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है, वह प्रजनन नहीं कर सकता है, इसको क्रिस्टल के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, इसमें वंशानुगत गुण नहीं पाए जाते हैं। जैसा देखेंगे कि यदि इसमें सजीव के गुण हैं तो ये प्रजनन कर सकता है और निर्जीव के गुण हैं मतलब प्रजनन नहीं कर सकता है, तो इसमें निर्जीव के भी गुण होते हैं और सजीव के गुण हो सकते हैं। वंशानुगत गुण नहीं पाए जाते हैं, पाए भी जाते हैं, दोनों गुण दिखाता है, तो इसका मतलब हमारा जो राइट आंसर होगा वो हमारा राइट आंसर होगा सी, इसको क्रिस्टलीय रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, क्योंकि ये निर्जीव रूप में यूज होगा तो इसको क्रिस्टल में परिवर्तित किया जा सकता है।
और प्रश्न नंबर अठारह, पादप हार्मोन जो फलों के पकाने में सहायक है। जैसा कि आपने देखा होगा कि विभिन्न प्रकार के जो हार्मोन होते हैं, कुछ हार्मोन हमारे शरीर के अंदर होते हैं, सेम ऐसे ही हार्मोन पेड़ पौधों के विकास के लिए, उनके फलों के लिए और विभिन्न प्रकार की क्रियाओं के लिए आवश्यक होते हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे कौन सा हार्मोन है जो पादपों के फल पकाने में सहायक होता है। Option number A gibberellin, option number B cytokinin, option number C ethylene और ऑप्शन नंबर डी ऑक्सन। मतलब जो हमारा राइट आंसर होगा वो एथाइलिन होता है, जो फलों के पकाने में सहायक होता है। आगे देखेंगे प्रश्न नंबर उन्नीस, किस प्रकार का डीएनए कोशिका में सामान्य रूप से पाया जाता है? जैसा कि आप जानते हैं जो हमारी कोशिका होती है उसमें डीएनए आरएनए पाया जाता है। जो डीएनए होता है, डीएनए तीन प्रकार का होता है, ए डीएनए, बी डीएनए और जेड डीएनए। तीन प्रकार के डीएनए होते हैं, लेकिन कोशिका में जो सामान्य रूप से पाया जाता है उसको हमें देखना है। तो हम देखेंगे option number A A DNA, option number B B DNA, option number C Z DNA, option number D D DNA. तो जो हमारा राइट आंसर होगा वो बी डीएनए होगा। कोशिका में सामान्य रूप से बी डीएनए पाया जाता है, जो कि जो कि अनुवांशिक गुणों का एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाने के कार्य करता है, ट्रांसफर ट्रांसफॉर्मिंग का कार्य करता है डीएनए। प्रश्न नंबर बीस, निम्न में से कौन अचल जीव का उदाहरण है? जी हाँ, जीव देखे होंगे आपने, जीव होते हैं जो मोशन करते हैं, चलते हैं, लेकिन कुछ ऐसे जीव भी हैं जो स्थिर रहते हैं और इस स्थिर अचल जीव, स्थिर या अचल कहें जो चल नहीं सकता, उसका उदाहरण क्या है? लीच, काइटिन, साइकन या यूप्लेक्लेटा। हमारा राइट आंसर होगा डी, यूप्लेक्टेला। यूप्लेक्टेला जो अचल जीव है, जो चल नहीं सकता है, जीवित रहता है, अपनी क्रियाएं करता है, लेकिन स्थिर रहता है। शरीर इसका भारी होने की वजह से अचल रहता है। प्रश्न नंबर इक्कीस, प्रोटीन अणुओं की इकाई है। जो प्रोटीन होते हैं उसके अणु की जो सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है? जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के प्रोटीन बनते हैं और जो प्रोटीन बनते हैं उनकी इकाई क्या होती है हम लोग देखेंगे, अमीनो अम्ल, विटामिन, वसा या ग्लूकोज। तो जो हमारा राइट आंसर है वो अमीनो अम्ल है। प्रोटीन अणुओं की जो इकाई होती है वो अमीनो अम्ल होती है। अमीनो अम्ल होती है, अमीनो जो ग्रुप होता है उसी में मिलकर के अमीनो अम्ल बनते हैं। तो प्रोटीन की अणुओं की इकाई क्या है? अमीनो अम्ल।
हम लोग देखेंगे प्रश्न नंबर बाईस, निम्नलिखित में से कौन सा अंगक पादप कोशिका में अनुपस्थित रहता है? जैसा कि आप जानते हैं कि पादप कोशिका होती है और एक जंतु कोशिका होती है। तो जो जंतु कोशिका होगी, जंतुओं के शरीर में विभिन्न प्रकार के कोशिकांग पाए जाएंगे, ऐसे ही पादपों के शरीर में विभिन्न प्रकार के कोशिकांग पाए जाते हैं। लेकिन इसमें हम लोग देखना है कि कौन से कोशिकांग अनुपस्थित रहते हैं। तो हमारा राइट आंसर होगा तारककाय। पादप कोशिकाओं में तारककाय नहीं होता है, ये जंतु कोशिका में पाया जाता है और बाकी के सभी कोशिकांग लवक, सेल्यूलोज और रिक्तिकाएँ वो पादप कोशिका में पाई जाती हैं। तारककाय जीव कोशिका में पाया जाता है, पादप कोशिका में नहीं पाया जाता है। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? जैसा कि हम जानते हैं कि जो मनुष्य का शरीर है उसमें विभिन्न प्रकार की अस्थियाँ, विभिन्न प्रकार की हड्डियाँ, विभिन्न प्रकार के हार्मोन और विभिन्न प्रकार की ग्रंथियाँ होती हैं। तो इन्हीं ग्रंथियों में से शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि हमको बताना है। यकृत, जैसा कि आप जानते हैं लीवर होता है जिसमें हम भोजन करते हैं और उसका पाचन होता है। अग्न्याशय, जिससे अग्न्याशय से अग्न्याशयी रस निकलता है जिससे भोजन का पाचन होता है। अधिवृक्क, जिससे हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के उत्सर्जन क्रियाएं होती हैं। और पीयूष ग्रंथि, जो कि जानते हैं मास्टर ग्रंथि है। तो हमारा राइट आंसर होगा शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर होती है जो कि शरीर में भोजन के पाचन में सहायक होती है और विभिन्न प्रकार के अम्ल निकलते हैं जो भोजन के पाचन में सहायक होते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? ये तो यूपी स्पेशल सा सवाल लिया गया है और देखते हैं इसमें आंसर क्या होगा। सारस, क्रेन, मोर, तोता या गौरैया। जो उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है सारस क्रेन। जो पक्षी है राजकीय पक्षी वो सारस क्रेन है और उत्तर प्रदेश का स्पेशल से क्वेश्चन दिया गया है। तो हम लोग ध्यान रखेंगे कि उत्तर प्रदेश के अब आने वाले अगले एग्जाम में उत्तर प्रदेश के कोई पक्षी या पक्षी पूछ लिया तो कोई फूल पूछेगा, कोई वृक्ष पूछेगा, तो हम लोग याद रखेंगे। पुरवा किस अधिवास में शामिल है? जैसा कि आप लोग ग्रामीण जीवन से होंगे तो देखा होगा गांव में विभिन्न प्रकार के छोटे छोटे कबीले टाइप के होते हैं, उनको पुरवा बोला जाता है। जहाँ दस से बीस पचास घर रहते हैं, छोटे छोटे पुरवा होते हैं और मिलकर के एक गांव बनाते हैं। तो हम लोग इसका ऑप्शन डायरेक्टली देख लेंगे, इसका आंसर क्या होगा? ग्रामीण, जो ग्रामीण अधिवास में पुरवा जैसी व्यवस्था देखने को मिलती है। निम्नलिखित में से कौन ज्वालामुखी पर्वत है? जैसा कि हम लोग जानते हैं कि विभिन्न प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं और विभिन्न प्रकार के ज्वालामुखियों में ज्वालामुखी के फटने से कई प्रकार के पर्वतों का निर्माण होता है। इन्हीं पर्वतों में से एक पर्वत है, हम लोग देखेंगे कौन सा पर्वत है, किलिमंजारो, अल्पस, एंडीज या अरावली। तो हमारा राइट आंसर होगा किलिमंजारो, जो कि ज्वालामुखी पर्वत है।
जो तंजानिया में, तंजानिया देश में है और अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है। अफ्रीका महाद्वीप का ये सबसे बड़ा पर्वत भी है। प्रश्न नंबर सत्ताईस, एलिफेंटा द्वीप अवस्थित है। जैसा कि आपने एलिफेंटा की गुफाएं पढ़ी होंगी, ऐसे ही एलिफेंटा द्वीप है। देख लेते हैं एलिफेंटा द्वीप कहाँ पर है, मुंबई, गोवा, गंगा तंत या केरल। तो हमारा जो राइट आंसर होगा वो मुंबई होगा। एलिफेंटा द्वीप मुंबई में है। और जो हमारा गंगा तंत है इसमें द्वीप जैसी तो कोई बात ही नहीं है, केरल होता तो कोई द्वीप हो जाता। मानसूनी वन पाए जाते हैं जहाँ वर्षा होती है। ये क्वेश्चन जो ऑप्शंस हैं काफ़ी डिस्प्यूट क्वेश्चन है और इसके ऑप्शन भी काफ़ी मिलते जुलते हैं, लेकिन हम लोगों को इसमें से भी सुटेबल आंसर देखना है। तो मानसूनी वन वे होते हैं जिसमें लगभग डेढ़ सौ सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। अब हम लोग इस ऑप्शन में देखेंगे, जैसा कि ये ऑप्शन में भी डेढ़ सौ दिया गया है, बी में भी डेढ़ सौ समाहित है और ऐसा कि हमारे डी ऑप्शन में भी डेढ़ सौ समाहित है। तो हम लोग देखेंगे कि जो सुटेबल आंसर होगा वो सुटेबल आंसर होगा बी, सत्तर से एक सौ बीस, लगभग सत्तर और एक सौ बीस के बीच में जो वर्षा होती है वो मानसूनी वर्षा के अंतर्गत आएगी और ऐसे वन मानसूनी वन कहलाते हैं। हमारा जो उनतीसवां प्रश्न है, कार्बी एंगलोंग पठार विस्तार है। कुछ ऐसे भी प्रश्न होते हैं जिनको भाषा के माध्यम से ही समझा जा सकता है और इसमें कार्बी एंगलोंग जो वर्ड है वो काफ़ी समझने में टफ है। हम लोग हिमालय में पढ़ते हैं तो ऐसे वर्ड का यूज बहुत कम मिलता है, तिब्बत के पठार में भी कम मिलता है, जो शान का पठार है उसमें भी। लेकिन जो हमारा ऑप्शन है डी, प्रायद्वीपीय पठार में कार्बी एंगलोंग पठार का विस्तार पाया गया है और देखा जाता है कि जो कार्बी एंगलोंग पठार है जो प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है। हमारा आज का अंतिम प्रश्न है, स्वतंत्र रूप से भूमि में रहने वाले अवायवीय जीवाणु जिनमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है। जैसा कि आप लोग जानते हैं जो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है वो नाइट्रोजनी पौधे होते हैं और ये दलहनी फसलों में ज़्यादा होता है जिनमें गांठें होती हैं और ये, ये पर्यावरण जो वायुमंडल की नाइट्रोजन है इसका नाइट्रेट में बदल करके पौधों के लिए भोजन निर्माण का कार्य करते हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे option number A rhizobium, option number B clostridium, option number C nostoc, option number D azotobacter. तो जो हमारा राइट आंसर होगा वो राइजोबियम होगा, जो कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता होती है इस जीवाणु में और ये अवायवीय होता है। इसमें अहम बात यही है कि जी अवायवीय है, वायवीय नहीं है, बिना वायु के मतलब स्थिरीकरण के माध्यम से नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता को बढ़ाने वाला जीवाणु है। तो आज की इस सीरीज में तीस प्रश्न थे, हम लोगों ने तीस प्रश्न हल किए, उनके बारे में जाना और इसके बाद कल फिर हम तीस प्रश्न हल करेंगे। ऐसे ही रोज़ हम लोग दो सौ प्रश्न हल करने वाले हैं और अगली सीरीज में फिर मिलेंगे। हमारे चैनल से जुड़े रहिए। अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमसे टेलीग्राम में जुड़ने के लिए टेलीग्राम में हमको फॉलो कीजिए। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल से जुड़े रहें और रोज़ टेट, सुपर टेट से लेकर के महत्वपूर्ण टॉपिक्स, प्रैक्टिस सेट और भी जो भी खबर होगी लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद।